हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel pharmacy lessons made easy में। तो जो आज का हमारा टॉपिक है वो है bag filter. हम size separation की जो सीरीज़ है उसी को कंटिन्यू कर रहे हैं इस वीडियो में। और हमने पिछले वीडियो में cyclone separator और air separator की बात की थी। हम elutriation tank भी कवर कर चुके हैं और कौन कौन से फैक्टर्स हैं जो size separation को अफेक्ट करते हैं, size separation क्या होता है, ऑफिशियल स्टैंडर्ड्स क्या हैं पाउडर्स के, एज पर जो PCI syllabus है हमारा फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया का, उसके हिसाब से हम अपना ये सीरीज चला रहे हैं। ये है size separation. B Pharm third semester में Pharmaceutical Engineering जो सब्जेक्ट है उसके अंडर ये आता है। तो चलिए देखते हैं bag filter क्या होता है, कैसे काम करता है। bag filter से रिलेटेड वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगी कि अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसे सब्सक्राइब कर सकते हैं। आप इस वीडियो को अगर आपको अच्छा लगे तो उसे लाइक कर सकते हैं। इस वीडियो से रिलेटेड जो भी आपका कमेंट है आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। आप जो मेरा चैनल है इसे सोशल मीडिया पे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का वीडियो जो है bag filter से रिलेटेड। जो size separation में एक इक्विपमेंट यूज होता है bag filter, उसके बारे में जानते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं कि इस वीडियो में हम क्या क्या सीखेंगे, किस किस चीज़ के बारे में जानेंगे। सबसे पहले है bag filter का बेसिक प्रिंसिपल क्या है, इसका कंस्ट्रक्शन कैसे होता है, ये काम कैसे करता है, इससे रिलेटेड क्या क्या मेरिट्स और डीमेरिट्स या एडवांटेजेस और लिमिटेशंस हैं और उसके यूजेस क्या हैं। तो चलिए देखते हैं। सबसे इम्पॉर्टेंट पार्ट कि size separation हम जो यूनिट देख रहे हैं इसमें bag filter जो है वो एग्जैक्टली size separator नहीं है, बट एक फिल्टर की तरह काम करते हैं। ये जो फाइन डस्ट है एयर में या और गैसेस हैं उनको सेपरेट करने के काम आता है। और जनरली हम इसे अटैच करते हैं cyclone separator या air separator के एंड पे, उसके आउटलेट पे हम इसे अटैच करते हैं ताकि जो भी फाइन डस्ट है उसे एयर से रिमूव किया जा सके। तो इसका मेन पर्पस जो dust collector का है और हम कह सकते हैं कि डस्ट रिमूव करने के लिए हम इसे बेसिकली यूज करते हैं। तो bag filter जिस बेसिक प्रिंसिपल पे बेस्ड है वो है सक्शन और शेकिंग। इसका मतलब दो स्टेजेस हैं इसमें। पहली स्टेज में क्या होगा, जैसे मैं आपको अभी डायग्राम दिखाऊंगी कि पहली स्टेज में सक करके एयर पार्टिकल्स filter हो जाएंगे। उसके बाद हम उसे शेक करेंगे ताकि जो भी एंट्रेंड पार्टिकल्स हैं वो सब शेक होके वाइब्रेट होके नीचे गिर जाएं वापस से। ठीक है, तो दो स्टेजेस हैं इसमें, पहली स्टेज है सक्शन और दूसरी स्टेज है शेकिंग। तो सक्शन और शेकिंग दोनों स्टेप्स जो है उसके बेसिक प्रिंसिपल हैं bag filter के। अगर हम इसके कंस्ट्रक्शन की बात करें तो बेसिकली इसमें क्या है, एक जो सिलेंड्रिकल मेटल का कंटेनर आप देख रहे हैं वो एक इंटीग्रल कंपोनेंट है। उसके अलावा बॉटम में आप देखेंगे कि आउटलेट है जो कि हॉपर का काम कर रहा है। ठीक है, यहीं से हम पार्टिकल्स को इन कराएंगे और यहीं से आउट कराएंगे। पर इसके अलावा इसमें एक और आप ऊपर देखिए बेल क्रैंक लेवर अरेंजमेंट है इस डायग्राम में। तो इस अरेंजमेंट का यूज क्या है, ये अरेंजमेंट जो है वो यूज हो रहा है वन स्टेज, स्टेज नंबर 1 को स्टेज नंबर 2 में कन्वर्ट करने के लिए बेल क्रैंक लेवर अरेंजमेंट है। मतलब जो पहली स्टेज है हमारी सक्शन वाली, जिसमें हम प्रेशर को रिड्यूस कर रहे हैं, उससे जब हमें स्विच करना है सेकंड स्टेज पे, जो कि क्या है, यस, जो दूसरा स्टेज है वो है वाइब्रेशन का, शेकिंग का। ठीक है, तो जब स्विच करना है फर्स्ट स्टेज से दूसरे स्टेज में, तब बेल क्रैंक लेवर अरेंजमेंट का यूज होगा। ठीक है, तो ये हम वर्किंग में डिटेल में देखेंगे, बट आपको कंस्ट्रक्शन में मेनली इसका जो याद रखना है वो क्या याद रखना है, पहली बात जो इसमें सीरीज ऑफ बैग्स हैं जो कि कॉटन या वूल के बने हैं, जो आप अंदर पाइप्स की फॉर्म में देख सकते हैं, ये बैग्स हैं इसके अंदर लगे हैं, वो सीरीज में लगे हैं। वो जो बैग्स लगे हैं वो एक मेटल के कंटेनर के अंदर लगे हैं, दो चीज। तीसरा, इसमें एक प्रोविजन है इन करने का डस्ट को, जो कि हॉपर के थ्रू। नंबर 4 जो है इसमें शेक करने का प्रोविजन है जो कि बेल क्रैंक लेवर अरेंजमेंट की हेल्प से हो रहा है। जो फिल्ट्रेशन स्टेज है फर्स्ट वाला, सक्शन वाला, उसको हम वाइब्रेशन स्टेज में कन्वर्ट कर सकते हैं with the help of bell crank lever arrangement. तो ये चार चीजें आपको कंस्ट्रक्शन में याद रखनी है। तो चलिए देखते हैं ये जो bag filter है ये काम कैसे करता है। जो हमने स्टेजेस की बात की, दो स्टेजेस हैं इसमें। पहला स्टेज है फिल्ट्रेशन का, जहाँ पे कि मेनली हम सक्शन अप्लाई करते हैं, और दूसरा स्टेज है शेकिंग का, जिससे कि हम ऑब्टेन करेंगे जो एंट्रेंड पार्टिकल्स हैं, जो डस्ट पार्टिकल एंट्रैप हुए हैं। तो पहली जो फिल्ट्रेशन स्टेज है उसमें गैस एंटर करेगी। आप देख सकते हैं एरो का डायरेक्शन जो है वो नीचे से ऊपर की ओर है, तो गैस जो है जिसके साथ डस्ट पार्टिकल्स हैं, सस्पेंडेड हैं जिसमें, वो जो एयर है कंटेनिंग the gases वो एंटर करेगी नीचे से ऊपर की ओर, और जो बैग्स लगे हैं सीरीज में उनमें क्या होगा, पार्टिकल्स जो है, क्योंकि ऊपर से आपने क्या लो प्रेशर सक्शन लगाया है, तो पार्टिकल्स क्या है अंदर बैग के अंदर एंट्रैप हो जाएंगे, ठीक है, अंदर ही आ जाएंगे। और जो एयर है, दो पार्ट थे, एयर थी या गैसेस थे और दूसरे डस्ट पार्टिकल्स थे। डस्ट पार्टिकल बैग में अटक गए और जो एयर है वो क्रॉस होके ऊपर की तरफ चली जाएगी, ठीक है। तो इस तरीके से सेपरेट हो जाएंगे डस्ट के पार्टिकल्स एयर से। और अब जो दूसरा स्टेज होगा शेकिंग वाला। शेकिंग में क्या होना है, जो बेल क्रैंक लेवर अरेंजमेंट था उसकी हेल्प से अब जो स्टेज थी हमारी कौन से वाली, फिल्ट्रेशन वाली, अब वो स्टेज किस में कन्वर्ट हो जाएगी, शेकिंग वाली, ठीक है। तो अब जो पहले वाली स्टेज में प्रेशर जो है नेगेटिव प्रेशर या वैक्यूम अप्लाई हो रहा था, अभी हम जो सेकंड वाले स्टेज में क्या करेंगे, पॉजिटिव प्रेशर अप्लाई करेंगे। तो आप डायरेक्शन देख सकते हैं आउटसाइड एयर की इन है, ठीक है। आप डायग्राम में देखेंगे जो सेकंड पार्ट है डायग्राम का, वहां पे क्या है, आउटसाइड एयर जो बाहर की एयर है वो एंटर कर रही है और मेटल के कंटेनर के अंदर बैग्स के थ्रू होते हुए आएगी। तो अब क्या है, ऊपर से एयर का प्रेशर है तो क्या होगा, जो भी पार्टिकल्स डस्ट के किसमें एयर में एंट्रेन हो गए थे वो सारे के सारे नीचे गिर जाएंगे और हॉपर के थ्रू, डस्ट हॉपर के थ्रू जो है वो कलेक्ट हो जाएंगे। नीचे क्यों गिरेंगे, क्योंकि वाइब्रेशन भी है, जर्किंग एक्शन प्रोड्यूस होगा वाइब्रेशन की वजह से, शेकिंग की वजह से, तो वो पार्टिकल्स जो है वो सेपरेट हो जाएंगे इस जो वुलन या कॉटन का हमारा बैग था उससे, ठीक है। तो जो कि सेकंड स्टेज में कलेक्ट हो जाएंगे नीचे हॉपर पे। तो इस तरीके से दो स्टेजेस हैं, पहला है सक्शन स्टेज, दूसरा है वाइब्रेशन स्टेज। सक्शन स्टेज में नेगेटिव प्रेशर अप्लाई करेंगे और पार्टिकल्स जो है डस्ट के वो बैग के अंदर एंट्रेन हो जाएंगे। और जो दूसरा स्टेज है, दूसरे स्टेज में हम पॉजिटिव प्रेशर अप्लाई करेंगे, जो भी पार्टिकल्स बैग के अंदर फंसे हुए थे, जो एंट्रेन थे, वो नीचे गिर जाएंगे। तो ये जो शिफ्टिंग है from stage 1 to stage 2, वो किसकी हेल्प से, बेल क्रैंक लेवर अरेंजमेंट की हेल्प से की जाती है, ठीक है। तो ये था वर्किंग कि किस तरीके से bag filter जो है वो काम करता है। तो bag filter यूज करने के मेरिट्स क्या हैं या एडवांटेजेस क्या हैं। इसका पहला एडवांटेज ये है कि इसका जो ऑपरेशन है वो ऑटोमेटेड किया जा सकता है, it can be automatic, right. तो हम उसको ऑटोमेट कर सकते हैं। दूसरा, इक्विपमेंट जो है वो कम स्पेस लेता है, ठीक है। जो ये bag filter है उसमें ये कॉम्पैक्ट है तो कंपैरेटिवली कम स्पेस लेता है। दूसरा, जो अगर हम इसके डीमेरिट्स की बात करें तो इसकी एफिकेसी जो है कितना एफिशिएंट है bag filter एयर के पार्टिकल्स को डस्ट के पार्टिकल्स से सेपरेट करने में, कितना एफिशिएंट है, वो इस बात पे डिपेंड करता है मेनली कि किस टाइप का आपने फैब्रिक लिया है, कॉटन लिया है, वूलन लिया है, उसके पोर्स कितने साइज के हैं। तो वो सब जो चीज़ें हैं वो बहुत बड़ा फैक्टर है जो कि इसकी एफिकेसी को डिटरमाइन करता है। दूसरा जो इसका डिमेरिट ये है कि आप अगर टेम्परेचर में थोड़ा सा फ्लक्चुएशन करेंगे या जो एटमॉस्फेयर है वहाँ थोड़ा भी चेंज होगा तो इससे जो एफिकेसी है पार्टिकल्स को सेपरेट करने की वो अफेक्ट हो जाएगी। तो मतलब या तो हम मटेरियल में थोड़ा सा चेंज कर देंगे तो इसकी एफिकेसी अफेक्ट हो जाएगी, और दूसरा अगर टेम्परेचर में भी फ्लक्चुएशन होता है तो इसकी एफिकेसी जो है वो अफेक्ट हो जाती है। तो ये दोनों डीमेरिट्स हैं। मेरिट्स में क्या है कि एक तो कम स्पेस लेता है और दूसरा ये सिंपल है ऑपरेट करने में, ठीक है। जबकि डिमेरिट्स जो है वो ये है कि इसकी एफिकेसी जो है वो चेंज हो जाती है, जैसे हम मटेरियल चेंज कर दें या फिर उसका टेम्परेचर में थोड़ा सा फ्लक्चुएशन आने पे भी इसकी जो एफिकेसी है वो चेंज हो जाती है। ये इसका डिसएडवांटेज है। अगर हम बात करें कि इसका यूज क्या है तो मेनली इसको अप्लाई करते हैं हम एज इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर, ठीक है। तो ये हमने जाना कि air separator के बाद हमने देखा bag filter क्या होता है, bag filter को का बेसिक प्रिंसिपल क्या है काम करने का, उसमें कंस्ट्रक्शन के मेन पार्ट्स क्या हैं, जैसे उसमें सीरीज ऑफ बैग है, बैग जो है वो कॉटन या वूल मटेरियल का बना हो सकता है, बाहर एक मेटेलिक सिलेंडर है, आउटलेट जो और इनलेट दोनों ही हॉपर की फॉर्म में है, बेल क्रैंक लेवर अरेंजमेंट है जो कि स्विच करता है फर्स्ट स्टेज से दूसरे स्टेज में, पहले वाले में सक्शन अप्लाई करते हैं और दूसरे स्टेज में शेकिंग अप्लाई करते हैं, जिससे जर्किंग की वजह से डस्ट पार्टिकल्स नीचे वापस से होपर से कलेक्ट हो जाते हैं, एयर ऊपर से बाहर निकल जाती है। तो इस तरीके से हमने एयर और डस्ट के पार्टिकल्स को सेपरेट कर लिया। तो इसको हम यूज करते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर में। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। आप लाइक बटन पे क्लिक कर सकते हैं, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, आप कमेंट सेक्शन जो नीचे है उसमें कमेंट करके भी बता सकते हैं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। Thank you everyone.